और जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि जब भी मैं कोई स्टॉक के बारे में डिस्कस करता हूँ तो मैं फ्रेश breakout के बारे में ही डिस्कस करता हूँ, because वहाँ से जो रिटर्न्स मिलते हैं वो काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिलते हैं। कि जब भी आप चार्ट को ओपन करें तो कैंडल को देखें और फिर इसके बाद वॉल्यूम को देखें, अगर वहाँ पर कुछ अनकॉमन दिख रहा है तो उस स्टॉक को अपने वॉच लिस्ट में रखें, ताकि हो सकता है कि अगर उसमें कोई बड़ा मूव आए तो आपको एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पे हमें लास्ट डे काफ़ी अच्छा breakout देखने को मिला है और अगर ये स्टॉक breakout के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास अपार इंडस्ट्री का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो यहाँ पर मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। तो हमने इसको काफ़ी बार डिस्कस किया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले हमने इसको डिस्कस किया था अराउंड 2400 के आसपास, फिर हमने इसको डिस्कस किया अराउंड 3800 के आसपास, रिसेंटली डिस्कस किया अराउंड 6400 के आसपास और इसने हाई लगा था अराउंड 9600 का। तो 2400 टू 96 ऑलमोस्ट आपको 4 टाइम्स का यहाँ पर रिटर्न्स देखने को मिला होगा। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन और एक सिंपल सा रेक्टेंगल, और आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से एक छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था और इस रेंज को हम लोग कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न कहते हैं। एंड लास्ट डे हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है आइदर कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न का breakout. और जैसा कि मैंने आपको हमेशा बताया कि जब भी breakout आ रहा है ना तो हमेशा फर्स्ट कैंडल में ही कैच करने की कोशिश करें, because मान लीजिए यहाँ पर कोई एक और कैंडल बन जाता है तो वहाँ पर क्या होगा, आपका जो रिस्क होगा वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो हमेशा फ्रेश breakout की तरफ जाए, because वहाँ से जो रिटर्न्स होंगे ना वो काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होंगे। आप यहाँ पर ये भी नोटिस कर सकते हैं कि जो लास्ट डे का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे से कंपैरिजन में ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो जब भी हम लोग वॉल्यूम और प्राइस को कंबाइन करते हैं तो वहाँ पर आपको एक कंसेप्ट आना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। Again I am talking about probability not guarantee, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 9000 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है 8500 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर।
हमारा फर्स्ट टारगेट है 9325 का, सेकंड टारगेट है हमारे पास 9660 का एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने एक नए ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। और एक बात मैं आपको और बता दूं कि इस स्टॉक में कंसिस्टेंटली जो डी डबल आई है वो कंसिस्टेंटली बाई कर रहा है, तो आप उसका डाटा देख सकते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट स्टॉक पर और ये है RAILTEL का, और इसको भी हमने कई बार डिस्कस किया, काफ़ी लंबे समय से हम लोग इसको डिस्कस कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमने इसको डिस्कस किया था अराउंड 160 के आसपास और इसने हाई लगाया था अराउंड 600 का, तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिले होंगे। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन और एक सिंपल सा ट्रेंड लाइन। अगर आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना नहीं आता है तो मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आपको जब भी टाइम मिले आप उसे जाके देख सकते हैं। और एक डाउन साइड से ट्रेंड लाइन, तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे जो प्राइस है वो बड़े रेंज से छोटे रेंज की तरफ शिफ्ट होता है, तो इसे हम लोग कहते हैं प्राइस कॉन्ट्रैक्शन। और इसका जो रियल लाइफ एग्जांपल है वो है आपका स्प्रिंग। जब हम लोग स्प्रिंग को प्रेस करते हैं तो वो दब जाता है, जैसे ही छोड़ते हैं वो एक्सपैंड करता है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लास्ट डे में इसी का एक breakout होते हुए दिख रहा है, तो यहाँ पर हमें एक एक्सपेंशन देखने को मिल सकता है। सेम हमने कंसेप्ट यूज किया था बजाज ऑटो में, आप जाकर देख सकते हैं, उसमें हमें काफ़ी अच्छा रिटर्न देखने को मिला था। अगर बात करेंगे पैटर्न की, तो इसने एक काइंड ऑफ पेनेंट पैटर्न बना रखा है और इसका हमें एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है पेनेंट पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट डे का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की, तो अगर ये स्टॉक 510 रुपीज़ के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की, तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है 470 रुपीज़ क्लोजिंग बेसिस पर। फर्स्ट टारगेट है ट्रिपल फाइव का, सेकंड टारगेट है 600 का एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है KPIL का, और ये रहा इसका चार्ट। इसको भी हम लोग काफ़ी पहले से डिस्कस कर रहे हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं 600 पर डिस्कस किया था, फिर उसके बाद डिस्कस किया अराउंड 940 के आसपास and right now it is trading around 1300। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिला होगा। रीजन को फाइंड आउट कर लेते हैं, ऑलमोस्ट सेम कंसेप्ट जो अभी हमने अपार इंडस्ट्री में यूज किया है, एक सिंपल सा रेक्टेंगल। और आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से एक छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था और इस रेंज को हम लोग कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न कहते हैं। एंड लास्ट वीक हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है आइदर कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट डे का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे के कंपैरिजन में ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। और जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि जब भी मैं कोई स्टॉक के बारे में डिस्कस करता हूँ तो मैं फ्रेश breakout के बारे में ही डिस्कस करता हूँ, बिकॉज वहाँ से जो रिटर्न्स मिलते हैं वो काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिलते हैं।
बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 1325 पे अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है 1240 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। हमारा फर्स्ट टारगेट है 1385 का, सेकंड टारगेट है इसका ऑल टाइम हाई जो कि है 1425 एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने एक नए ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है HSCL का और ये रहा इसका चार्ट। तो लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 385 के आसपास and right now it is trading around 530। Okay, हमने इसको पहले भी डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 80 रुपीज़ के ऊपर यहाँ पर मैंने बोला था एंड राइट now अभी ये ट्रेड कर रहा है 500 प्लस। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिले होंगे। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन, अगर आप चार्ट को अगर इस तरह से देख रहे हैं तो एक चीज़ तो आपको काफ़ी ज़्यादा अनकॉमन दिखेगा ही और वो है वॉल्यूम, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि जब भी आप चार्ट को ओपन करें तो कैंडल को देखें और फिर इसके बाद वॉल्यूम को देखें। अगर वहाँ पर कुछ अनकॉमन दिख रहा है तो उस स्टॉक को अपने वॉच लिस्ट में रखें, ताकि हो सकता है कि अगर उसमें कोई बड़ा मूव आए तो आपको एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बात करते हैं रीजन की। तो एक सिंपल सा पोल एंड फ्लैग पैटर्न, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखेंगे जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of pole and flag pattern बना रखा था एंड लास्ट टाइम इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो पहला रीजन है वो है पोल एंड फ्लैग पैटर्न का breakout. और आप यहाँ पर यह भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट डे का जो वॉल्यूम है, ऐसा वॉल्यूम हमें लास्ट टाइम दिसंबर 23 में देखने को मिला था। दैट मीन्स कि 7 टू 8 मंथ्स के बाद हमें एक मैसिव वॉल्यूम में चेंज देखने को मिल रहा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है और एक काफ़ी मैसिव हमें चेंज देखने को मिल रहा है वॉल्यूम में ऑलमोस्ट आफ्टर 8 मंथ्स के बाद। अब हम लोग चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कंपनी कब लिस्ट हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन मार्च 2007 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 495 के आसपास एंड लास्ट टाइम इसका भी एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 540 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है 480 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अब बात करते हैं टारगेट की।
तो जब भी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो उसके पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है। इन सिंपल वर्ड हमारे पास कोई भी प्रीवियस स्विंग हाई नहीं होता है, तो ऐसे केसेस में स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के ऊपर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मेरे पास HSCL के हंड्रेड शेयर्स थे, स्टॉक जो है टेन परसेंट का मूव देता है, तो ये पूरी तरह से मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि यहाँ पर मैं फाइव क्वान्टिटी बुक करूँ या टेन क्वान्टिटी बुक करूँ, और इस पर भी डिपेंड करेगा कि यहाँ पर मैंने अपने कैपिटल का कितना परसेंट डिप्लॉय किया है। अब आइए डिस्कस करते हैं इसका लास्ट स्टॉक, और ये है DOMS का, दैट इज DOMS इंडस्ट्री। तो सबसे पहले रीजन और, और एक सिंपल सा रेक्टेंगल। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से एक छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था और इस रेंज को हम लोग कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न कहते हैं। एंड लास्ट टाइम इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है, आइदर कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट डे का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डेज के कंपैरिजन में ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कंपनी कब लिस्ट हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन दिसंबर 23 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था, था समवेयर अराउंड 2525 के आसपास एंड हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकेंड रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 2675 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है two four four five rupees closing basis पर। अगर बात करेंगे टारगेट की तो जैसा कि अभी हमने HSCL के केस में डिस्कस किया कि अगर कोई भी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो उसके पास अपसाइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के ऊपर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.